प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में केंद्र की एनडीए सरकार इसी महीने पूर्ण बजट पेश करने वाली है। इस बार देश में गठबंधन की सरकार बनी है तो लोगों को इसके लोकलुभावन होने की उम्मीद है। ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि सरकार इस बजट में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और ayushman bharat yojna को लेकर कुछ बड़े ऐलान कर सकती है। रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र ayushman bharat yojna के तहत कवरेज लिमिट को पाँच लाख से बढ़ाने पर विचार कर रहा है। जी हाँ, ayushman कार्ड वालों के लिए बहुत बड़ी खबर है। अगर आपके पास ये कार्ड है तो आपके घर में कोई भी बीमार होगा, आप 10 लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त में करा सकेंगे। सिर्फ आपको ये कार्ड दिखाना होगा। दरअसल मोदी सरकार आयुष्मान भारत कार्ड पर कवरेज की राशि को 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख करने पर गंभीरता से विचार कर रही है। अगर इस पर मुहर लगी तो तकरीबन 12 करोड़ परिवारों को इस योजना का सीधा लाभ मिलेगा। इतना ही नहीं, 70 साल से ज़्यादा उम्र वाले लोगों को भी इस दायरे में लाने की सरकार तैयारी कर रही है। केंद्र सरकार के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक सरकार अपनी महत्वाकांक्षी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के लाभार्थियों की संख्या अगले तीन साल में दोगुना करने पर विचार कर रही है। अगर ऐसा हुआ तो देश की दो तिहाई से अधिक आबादी को इस योजना का लाभ मिलने लगेगा। शुरू में 70 साल से ज़्यादा उम्र वाले सभी लोगों को इसके दायरे में लाया जाएगा। बजट सत्र में इसमें से कुछ घोषणाओं का ऐलान किया जा सकता है। सरकार अगर ये ऐलान करती है तो खजाने पर हर साल बारह हजार छिहत्तर करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्चा आएगा। अंतरिम बजट 2024 में सरकार ने योजना का आवंटन बढ़ाकर 7,200 करोड़ रुपए कर दिया था। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 27 जून को संसद में अभिभाषण के दौरान कहा था कि 70 साल से अधिक उम्र के सभी बुजुर्गों को भी अब ayushman bharat yojna के तहत कवर किया जाएगा और मुफ्त इलाज का लाभ मिलेगा। सरकारी सूत्रों ने कहा है कि 70 साल से अधिक उम्र वालों को अगर इसका लाभ मिला तो संख्या अपने आप में 4 से 5 करोड़ बढ़ जाएगी। आयुष्मान भारत कार्ड से गरीब परिवारों को बड़ी राहत मिली है। घर के किसी शख्स के बीमार होने पर 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिलता है, उन्हें एक भी रुपए देना नहीं पड़ता। यहाँ तक कि कैंसर जैसी बीमारियों से भी लोग अपने परिवारों को बचा लेते हैं। योजना की कामयाबी को देखते हुए नीति आयोग ने इसके विस्तार का सुझाव दिया था। उन्होंने कहा कि लगभग 30% आबादी के पास किसी तरह का स्वास्थ्य बीमा नहीं है, उन्हें इसका लाभ दिया मिलना चाहिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें।